हाँ, जबले हमार लगन न जागी तबले रहब भरवे से लागी। जबले हमार लगन न जागी तबले रहब भरवे से लागी। हो कंप्रोमाइज न करब आजादी में। बहुत सारा कार्यक्रम मैं फ्री में की हूँ, किराया तक भी नहीं मिलता था। हाँ, चार सौ चुमावन लागी छः सौ छुआवन, आ नवे गो नमरिया लागी नथिया उतरावन। चार सौ चुमावन लागी छः सौ छुआवन, नवे गो नमरिया लागी नथिया उतरावन। अरे माजा तबे भर हिक देम, माजा तबे भर हिक देम, अरे दू चार सौ का भीख देम, आ सारा धनवा लिख देम। मामा हाली हाली इमली घोटावे मामा, मामा हाली हाली, मामा हाली हाली इमली घोटावे मामा, मामा हाली हाली। थोड़ा बहुत चुरा के भी रखते थे। <laughs> आपको फुर्सत से भगवान जी बनाए हैं सर। हमरे खातिर तोहरा के दुनिया में भेजवले बाड़े भगवान, बड़ी फुर्सत से तोहरा के बनौले बाड़े भगवान, बड़ी फुर्सत से तोहरा के बनौले बाड़े। मतलब टाइम जहाँ तक एक घंटा दो घंटा का काम है, वहाँ पाँच पाँच घंटा तक वेट करना पड़ता था कि अब मेरा बारी आएगा, अब मेरा टाइम आएगा, कि अब मेरा मेरे गानों का शूटिंग होगा। लेकिन ऐसा नहीं होता था, बहुत सबको रिक्वेस्ट करना पड़ता था, फिर भी काम टाइम से नहीं होता था। रे कूती मारब चला के जूती ते झूठों के बात बनावेले। तो फिर जब सब काम हम खुद कर लेंगे तो मॉडल लोग किस लिए हैं।
नमस्कार, the full volume में आपका स्वागत है और मैं हूं विवेक। जैसा मैंने वादा किया था कि कहीं ना कहीं से ढूंढ ढूंढ के मैं ऐसे कलाकारों को आपके पास लाऊंगा जिनके गाने आपके मोबाइल में रात दिन बजते हैं और आप सोते उठते उन गानों को सुनते हैं। तो मेरे पास आज जो खूबसूरत और हसीन आवाज़ मौजूद है, आज उनसे थोड़ी सी बात करेंगे। मैं नाम किसी का नहीं बताता हूँ स्टार्टिंग में, इसलिए नहीं बताता हूँ क्योंकि अगर मैं नाम बता दूंगा, वैसे तो डिस्क्रिप्शन में आप लोग देख ही लेते हैं, लेकिन मैं उनकी आवाज़ की खूबसूरती से उनको खुद ही बोलूँगा कि वो बताएं कि वो कौन है। एक बार वो गाना आप गा दीजिए जिससे लोग आपको प्यार देते हैं और आगे आने वाले गाने में भी प्यार देते हैं। उस गाने से शुरुआत करते हैं, फिर इनका नाम बताएंगे और इसके बाद इनसे चर्चा करेंगे कहाँ से हैं, कैसे हैं, क्या क्या इन्होंने स्ट्रगल किया है अपने जीवन में। तो आ, सबसे पहले वो गाने से शुरुआत करते हैं।
हाँ, जबले हमार लगन न जागी तबले रहब भरवे से लागी, जबले हमार लगन न जागी तबले रहब भरवे से लागी, हो कंप्रोमाइज न करब आजादी में। तब खेसारी जी का लाइन है, अरे दिलवा तू दिहलू यार के प्यार, पियावा से करबू का बादी में, आ देर बाय बही शादी में तका बाट देबू पर शादी में, देर बाय बही शादी में तका बाट देबू पर शादी में।
और इनका नाम है अंजलि भारती जी। नाम जितना खूबसूरत है उतनी खूबसूरत इनकी आवाज़ है। Anjali ji, the full volume को समय देने के लिए और इतनी कड़ी धूप में यहाँ पे आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you दिल से। अभी जितने भी हमारे श्रोतागण देख रहे हैं, भोजपुरी इंडस्ट्री का जितने भी चाहने वाले हैं, प्यार करने वाले हैं, सभी लोग को दोनों हाथ जोड़ के प्रणाम है मेरा। और मैं गायिका अंजलि भारती, आज मैं फर्स्ट बार पहला पहली बार अभी मैं इंटरव्यू देने आई हूँ। आप सभी का प्यार और आशीर्वाद है।
अरे भगवान करेगा तो आप इतना इंटरव्यू दीजिएगा कि बाद में आप परेशान हो जाइएगा कि इंटरव्यू से कि चचा भैया रहने दीजिए थोड़ा सा, आप मेरे को सुकून से जीने दीजिए। अंजलि जी, सबसे पहले आप कहाँ से हैं और आपकी थोड़े जो घर की मेंबर्स हैं, मम्मी पापा भाई बहन दोस्त यार, उनके बारे में थोड़ा बताइए, क्योंकि घर की शुरुआत जब होती है ना तो अच्छा लगता है सबको कि घर कहाँ से क्या है। तो घर की शुरुआत करते हैं पहले, उसके बाद आपके लंबा सफ़र जो रहा है उसके बारे में बात करें।
सबसे पहले तो हम अपने मम्मी को प्रणाम, और मैं आज जो भी हूँ मम्मी की बदौलत हूँ। मम्मी मेरी जहाँ तक कि मैं नहीं चाहती थी, लेकिन मम्मी का मेरा पूरा शौक़ था कि मेरी बेटी इस लाइन में आए और गाना गाए, उनका बहुत शौक़ था। तब मैं इस लाइन में आई। और मेरे घर फैमिली में दूर दूर तक ऐसा कुछ नहीं है जो कि कोई गाते थे, बस मेरी मम्मी ऐसे चर्चा वगैरह वो गाती थी। शादी विवाह होता था तो घर घर में जैसे बुलाते थे ना चाचा उचा के घर में, तो वो गाती होती थी। और बस यही।
अच्छा, आपके घर में कौन कौन है? सिंगल आप ही हैं कि आपकी बहन भी है, भाई भी है कोई?
नहीं, भा एक भाई है और हम तीन बहन हैं। तीन बहन से छोटा मेरा भाई है और पिताजी हैं, मम्मी है और मैं हूँ, बस।
अच्छी खासी फैमिली है। आ, जब आप भोजपुरी इंडस्ट्री में आई होंगी तो बड़ी मेहनत लगती है किसी को भी एक छोटे से जगह से आकर के भोजपुरी में अपना मुकाम हासिल करना, फिर उसके बाद गाने गाना। तो मुझे उनका नाम बताइए सबसे पहले जिन्होंने आपको वहाँ से यहाँ तक आज तक सपोर्ट करते आए हैं, उनके बारे में बताइए हमें थोड़ा सा।
वो अमरिंदर सिंह जी हैं जो मेरे साथ आए हैं अभी यहाँ पे, उनका सबसे बड़ा सपोर्ट रहा शुरू से अभी तक। मेरी मम्मी फर्स्ट और सेकंड में वो बहुत प्यार आशीर्वाद मिला और अभी तक मिल रहा है। मैं आज जो कुछ भी हूँ बस इनके बदौलत हूँ, चिंटू जी के बदौलत।
तो उन उनके लिए कोई गाना डेडिकेट करेंगे जो उनके लिए सिर्फ, कोई भी गाना हो, किसी भी सिंगर का हो, किसी का भी हो, जब उनको आप देखती हैं तो उनके लिए क्या एक गाना याद आता है आपके दिल में, जिन्होंने आपको अभी तक पूरी ज़िंदगी सपोर्ट किया, उनके लिए एक गाना जो आपको लगता है कि नहीं वो गाना सिर्फ उन्हीं के लिए डेडिकेट है।
उनको जहाँ तक कि मैं बहुत बहुत सारा, ज़रूरी नहीं है कि <laughs> सब किसी से बताया जाए, लेकिन जहाँ तक मेरे दिल से उनके लिए दो लाइन। हम्म जैसन सोचले रहनी वैसन पियवा मोर बाड़े, असावर न गोर बाड़े हो, आ थोड़े छरहर पातर मोट थोड़े थोड़ बाड़े, असावर न गोर बाड़े हो। उनके लिए दिल से thank you मेरा और प्रणाम भी। और वो मेरे साथ हैं और मतलब जितना हो सके, जितना मैं तारीफ़ करूँ वो कम है। मुझे बहुत बहुत सपोर्ट किए हैं और आज अभी तक मेरे साथ हैं और उन्हीं के साथ ज़िंदगी बसाऊंगी, लेकिन अभी कुछ दिन रुक के।
मतलब एक सवाल जो मैं अक्सर पूछता हूँ सब कलाकार से कि आप शादी कब कीजिएगा, आपको पसंद कौन है? आपने एक लाइन में क्लियर कर दिया, मेरा पूरा सवाल का वो सुनामी की तरह आई और बहा के लेके चली गई। फिर भी आ, मैं चाहता हूँ कि जब आप दोनों का आ, वो लम्हा भी आए जब आप दोनों एक हो जाएं, ऑफिशियली डॉक्यूमेंट के साथ साथ फोटो में भी एक हो जाए, तो वो दिन कब आएगा?
वो दिन आएगा, अभी तो मैं स्ट्रगल ही कर रही हूँ। और इसमें
क्या बात कर रही है, इतना बड़ा बड़ा गाना दे रही है, आप स्ट्रगल करिए भैया, भगवान करे ईश्वर करे कि इन्हीं की तरह सब लोग <laughs> गाना देता रहे और इन लगे कि स्ट्रगल कर रहे हैं। आप इतना सारा हिट गाना दे करके अब बोल रहे हैं कि स्ट्रगल कर रही है।
अभी समझिए सर तो कुछ नहीं है, अभी हो ही रहा है। वैसे बहुत ज़्यादा प्यार आशीर्वाद मिलता है इस चैनल के माध्यम से भी। आप जितने भी छोटे कलाकार हो चाहे बड़ा कलाकार हो, सबको प्यार बराबर मिलनी चाहिए। और जहाँ तक मेरी राय है कि हमको ये इतना ज़्यादा आशीर्वाद प्यार दिए हैं और अभी देते हैं, तो इसके लिए thank you दिल से आप सभी को। और बाकी क्या,
अच्छा, अमरिंदर जी की कोई खास बात बताइए मुझे जो उनकी बड़ी अच्छी लगती है, और उनकी एक ऐसी चीज़ जो बड़ी ख़राब लगती है आपको।
मुझे एक चीज़ बहुत ख़राब लगती है, मैं चाहे कितना
पहले अच्छा तो बताइए, पहले ही ख़राब बता रही है। <laughs>
पहले ख़राब उसके बाद अच्छा।
अच्छा,
मुझे एक चीज़ बहुत ख़राब लगता है कि सबसे पहले वो हम कितना भी अच्छा काम कर लेते हैं, हमको कहेंगे कि बा इसमें मज़ा ही नहीं आ रही, तुम क्या की हो, एकदम से अंदर से लगता है कि टूट चुकी हूँ। फिर थोड़ा देर के बाद कहते हैं नहीं यार हम तुमको देख रहे थे कि तुम क्या सोच रही हो।
<laughs> उसके बाद बोलते हैं कि नहीं बहुत अच्छा, ये चीज़ तुम्हारा बहुत अच्छा लगा और ये शब्द भी जिस यहाँ पे जो चीज़ प्रयोग की वो तुम जो लाना चाहिए वो चीज़ इसमें झलक रहा है, बहुत अच्छा लगा। तो मैं इतना खुश होती हूँ कि बाप रे अभी बोले कि ठीक है अच्छा गाई है। चाहे अच्छा कोई भी काम हो, कभी खाना बनाते हैं तो दाल में कभी ज़्यादा नमक पड़ जाता है <laughs> कहते हैं ये क्या, हम कहते हैं यार आज भर किसी भी तरह मैनेज कीजिए।
तो गनवा नहीं गा देती है पवन सिंह वाला, जो गनवा है ना कि दाल में डाल देलू निमकवा ज़्यादा। एक और वो था अमरपाली जी का गाना था, अमरपाली जी और उनका गाना था कि मछरिया जर गइल बा, त उ राजा, हाँ छोटकी ननदो वाला वो वो गाना आपको याद है? लेकिन वो गाना भी बड़ा एक आपके सिचुएशन से मैच करता है कि बलमुआ दिया है गारी है
दाल में नीमक बेसी लगैलू नीमन बनैलू ना खाना हो।
खाना।
<laughs> बहुत अच्छा वो गाना है। लेकिन ऐसे होता है, लेकिन हम दोनों आदमी रियल लाइफ में समझिए तो बहुत खुश हैं। आगे आ, आ, आप सभी का आशीर्वाद प्यार रहा तो जोड़ी भी।
आशीर्वाद तो महादेव का होता है सब पे, और भगवान करे कि आप दिन रात इतना हिट करें, इतना हिट करें कि आपसे मिलने के लिए मुझे भी अपॉइंटमेंट लगाना पड़े <laughs> कि अंजलि जी मैं आपसे मिलना चाहता हूँ, थोड़ा सा हमें समय दे दीजिए। अंजलि जब आपने शुरुआत की थी सिंगिंग लाइन में, क्योंकि ये भोजपुरी इंडस्ट्री है, बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, बहुत सारी पॉलिटिक्स है, बहुत सारा गेम है, बहुत चीज़ें हैं इसमें, लेकिन जब आपकी शुरुआत हुई थी, जब आपने दो हज़ार सोलह में शुरुआत की थी ज़िंदगी की, तो आपको अनुमान था कि आप इतना आगे तक बढ़ेंगी?
जी
एक मेहनत सब करते हैं, लेकिन एक होता है कि नहीं भाग्य साथ देगा कि नहीं देगा, वहाँ तक पहुँचेंगे कि नहीं पहुँचेंगे, काम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे।
जी
तो वो दिन जो वो आपने दो हज़ार सोलह के जो दिन थे, वो कैसे आप मैनेज करती थी कि सक्सेस होंगे कि नहीं होंगे, कि घर जाना पड़ेगा दोबारा, मुझे सब छोड़ना पड़ेगा लाइन? क्योंकि बहुतों से मैंने बात किया तो उनका कहना था कभी कभी मेरा दिल करता है कि मैं आत्महत्या कर लूँ इस लाइन में आने के बाद, क्योंकि इतना क्रिटिसिज्म मिलता है लोगों को, इतना चीज़ें बनी बनाई बंद हो जाती हैं। तो उस टाइम का जो समय आपका शुरुआती समय है, उस दौर को बताइए थोड़ा सा।
वो समय सोचती हूँ सर तो लगता है कि रोना आ रहा है। <laughs> अ, सबसे पहले तो मेरे पूरे फैमिली लुधियाना रहते हैं लोग शुरू से ही, और मैं भी लुधियाना रहती थी। तो मैं लुधियाना से ही दिल्ली जाके प्रोजेक्ट करती थी। तो यहाँ से ट्रेन से गए, फिर वहाँ गए तो जैसे कोई हित परित है उनके घर रहें और नहीं तो होटल वगैरह लेके रहें, ऐसे रहते थे। ऑटो में जाना पड़ता था, एकदम से धूप में रिक्शा से जाना पड़ता था शूटिंग वगैरह के लिए। मतलब एक ऐसा फील होता था ना कि है सब छोड़ छाड़ के घर चले जाते हैं, अब नहीं होगा हमसे, नहीं कर पाएंगे। लेकिन मेरी मम्मी थी ना, मम्मी बार बार जिद करती थी कि बेटा तुम निकलोगी आज ना कल, तुम करो करो करो, मतलब एकदम से एक प्रेशर टाइप के। फिर हम मम्मी का बात सोच सोच के कहते थे कि यार सही में करना चाहिए। लेकिन कभी कभी एकदम से परेशान हो जाते थे, शूटिंग पे जाने के बाद उस सिंगर का हो रहा है तो आप वेट कीजिए, फिर मेकअप लेके बहुत देर तक बैठना पड़ता था। फिर मतलब टाइम जहाँ तक एक घंटा दो घंटा का काम है वहाँ पाँच पाँच घंटा तक वेट करना पड़ता था कि अब मेरा बारी आएगा, अब मेरा टाइम आएगा कि अब मेरा मेरे गानों का शूटिंग होगा। लेकिन ऐसा नहीं होता था, बहुत सबको रिक्वेस्ट करना पड़ता था, फिर भी काम टाइम से नहीं होता था। और मैं क्या बताऊं सर, <laughs> बहुत बहुत स्ट्रगल उस टाइम किए हैं। और जैसे जाते थे खूब थक जाते थे, ट्रेन में सो जाते थे, कोई बैग लेके भाग गया तो कोई पर्स लेके भाग गया, ऐसे हो जाता था मेरे साथ बहुत। लेकिन मम्मी मेरी जाती थी साथ में दिल्ली उल्ली और चाहे पटना वगैरह, हम ऐसे नहीं आए, किसी किसी का सपोर्ट रहा। सबसे बड़ी बात यह है कि जब हम वहाँ लुधियाना से दिल्ली जाते थे और काम करके आके फिर रहते थे दिल्ली से आके लुधियाना। लेकिन एक शिव सुमित हैं, सिंग राइटर हैं सॉरी, और वो बहुत सपोर्ट किए हैं। वो फ़ोन किए कि आप लुधियाना से दिल्ली जाके कुछ नहीं कर पाएंगी, आपको अगर पब्लिसिटी पाना है तो बिहार में रहना पड़ेगा। तब वहाँ से हम लोग यहाँ आए तो प्रोग्राम प्रोग्राम सब हर एक जगह बात कर कर के शिव सुमित जी और भेजने लगे, हम करने लगे। करते करते समझिए तो बहुत सारा कार्यक्रम मैं फ्री में की हूँ, किराया तक भी नहीं मिलता था। कभी ऑटो से जाते थे, कभी बाइक से जाते थे, कभी मतलब समझिए ना सर कि ऐसा लगता था ना कि मतलब रो रहे रो रो के जाते थे एकदम से। आ, मतलब फिर मम्मी से बात करते थे कि अब हम नहीं करेंगे, हमसे नहीं होगा, बाप रे इतना सहना पड़ता है। फिर मंच पे जाइए तो बहुत सारा का, तरह का बात होता था गांव देहात में ऐसे। फिर मम्मी कहती थी कि तुम छोड़ देगी तो गांव का लोग कहेगा कि ऐसे वैसे, बहुत सारा बात होता था। लेकिन फिर भी मम्मी के बातों पे मैं एकदम से डटी रह गई और करते रह गई काम। फिर जब काम करते करते ऐसा हुआ कि वहाँ से मोतिहारी से फिर मैं पटना आई, पटना रूम लेके रहने लगी। जब फर्स्ट बार मैं सॉन्ग गाई थी धनंजय धड़कन के साथ में, और वो गाना इतना सुपर हिट रहा, इतना
एक बार एक बार एक बार गा दीजिए बोलने के बाद।
<laughs> हाँ, बोलने के बाद
हाँ, पहले बातवा कंप्लीट कर लीजिए, नहीं तो बोलेगा सब ये गजब पगला एंकर है जी, <laughs> बतवा बोलने नहीं देता, उससे पहले गाना सुनवा देता है।
धनंजय धड़कन के साथ में मतलब समझिए तो वो कुछ नहीं थे उस टाइम, और मैं मेरा थोड़ा बहुत नाम था, तो हम गाना बुलाएं लोग फ़ोन करके कि अंजलि जी एक गाना गाना है तो आइए गा दीजिए। वो गाना हम गाए गाएँ और मतलब विश्वास नहीं हो रहा था कि वो गाना हिट होगा इतना ना सर। वो गाना बजा, एक सौ बीस या पच्चीस मिलियन उसका व्यूज गया है और खूब बजा खूब। उसके बाद से मेरा नाम हुआ। फिर हम पटना आए, पटना रहने लगे और स्ट्रगल समझिए तो शुरू से कर ही रहे थे। पटना आए, जिस दिन खेसारी जी के साथ मेरा सॉन्ग हुआ था ना, उस दिन सच में पूछिए तो लगा ना कि मेरा हर एक जो भी मैं सोची थी वो मेरा सपना पूरा पूरा हुआ। तो धीरे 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 सब करते रहे। और धनंजय धड़कन जी के साथ में जो गाना गाई थी पहली बार, मैं वो गाना सुना देती हूँ। <clears throat> भेजले बलुदाना केरला से, चलेला हाथे पफेरला से, धनंजय जी का लाइन था।
अरे सुन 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 रे नगरुआ के माई, कहवा से आइल स्क्रीन टच मोबाइल, अरे भेजले बलुदाना केरला से, अरे भेजले बलुदाना केरला से, चलेला हाथे पर फेरला से। मोबाइल से संबंधित गाना था और बहुत प्यार आशीर्वाद मिला इस गाने को। और जहाँ तक मैं बहुत भाग्यशाली हूँ सर, जो गाना गाई हिट हुआ, हमें बहुत खुशी मिला।
<laughs> अच्छा, आ, किसी भी आ, आम श्रोता के लिए मैं कहना चाहता हूँ कि एक सिंगर का जो सफ़र होता है ना, वो बहुत कठिनाइयों से होता है, लेकिन हम आम आदमी जो होते हैं ना, वो एक गाना सुन के डिसाइड कर लेते हैं कि सिंगर अच्छी है या बुरी। तो आ, मेरा निवेदन है आप सब श्रोता से कि गाना जब तक देखिए, उनके बारे में जानिए, उनको इतना ही प्यार दीजिए, क्योंकि हर आदमी को मुझे लगता है कि निन्यानवे परसेंट जो आ, आ, लड़कियां या लड़के जो गाना गाने के लिए इंडस्ट्री में आते हैं, बहुत संघर्ष करके आते हैं।
जी।
और इस संघर्ष के आ, साथ में अगर किसी का आम जनता का सहयोग मिलता है ना, तो बड़ा मज़ा आता है और आपके लिए फिर वो नए नए प्रोजेक्ट और बढ़िया बढ़िया प्रोजेक्ट आके लाते हैं। आ, सबसे पहले आ, एक और चीज़ मैं जानना चाहता था कि ये कि जब आपकी सिंगिंग की शुरुआत हुई तो आपने तालीम कहाँ से ली थी संगीत की? कि आपने खुद से सीखा या तालीम कहीं से सीखी या किसी का अंडर में गई तो उन्होंने आपको सिखाया कि ऐसे ही पिच रखते हैं, इतना रखते हैं, ऐसे गाते हैं, इस तरीके से गाते हैं, वो आपने कहाँ से सीखा?
ये सब मैं, मेरे गुरुजी हैं राकेश बेंजू मोतिहारी, उनका एक टीम चलता है बहुत बड़ा। और समझिए तो हमको गाने नहीं आ रहा था, मैं बहुत <clears throat> जैसे एक होता है ना कि कोई चढ़ा देता है पेड़ पे, गलती नहीं बताते हैं कि हाँ आप यहाँ पे गलत गाई हैं, लेकिन हम वहाँ गा लेते थे। जब आते थे वहाँ से तब मेरे गुरुजी बोलते थे, राकेश बेंजू जो मोतिहारी के हैं, और वो हमको बताते थे कि बाबू यहाँ पे तुम बहुत बड़ा गलती की हो, ऐसे नहीं गाया जाता है, ये गाना उठाओ तुम, ये गाना उठाओ, ऐसे गाओ, अच्छा लगता है ऐसे। ये चीज़ हुआ। फिर यहाँ जब हम पटना में आए तो वहाँ तो वहाँ समझिए कि आधा से ज़्यादा वो सिखाएं, जो बाकी था यहाँ आए तो शंकर सिंह जो म्यूज़िक डायरेक्टर हैं उनके स्टूडियो में समझिए तो वो बहुत बहुत सपोर्ट किया, वहीं हमको गाना गवाए खेसारी सर के साथ में, और बहुत सपोर्ट किए। यहाँ फर्स्ट बार पटना में सबसे ज़्यादा सपोर्ट शंकर सिंह जी किए थे, और कवि जी नितेश ठाकुर जी, बहुत मतलब बहुत प्यार आशीर्वाद मिला उन लोगों से। और जो चीज़ गाने का फील होता है, गाने का फील, ये सब चीज़ हम नहीं समझते थे कि कैसे देंगे, क्या गाने का तरीका भी नहीं पता था, जो बाकी था ये लोग सिखाएं और <laughs> मतलब जो भी है फील वगैरह सब गाने में देती रही। और आज मैं
अच्छा, एक राकेश मिश्रा जी के साथ गाना आया था आपका, हाँ, आ, बाजे दे, यही था ना?
हाँ उनके साथ गाना,
तो उस गाने के बारे में थोड़ा सा हमें बताइए, क्योंकि उस गाने का वीडियो, उस गाने में आवाज़ आपकी माशाल्लाह बड़ी अच्छी है, मतलब दिल खुश हो जाता है वो गाना देखकर। नीलम गिरी जी तो भैया वाह।
बहुत अच्छी एक्ट्रेस हैं और बहुत अच्छा काम भी की है उसमें। राकेश मिश्रा जी के साथ ये गाना मैं गाई थी आरा में, कालिका मूवीज में। बहुत प्यारा सॉन्ग है। उस गाने का भी इतना ज़्यादा आशीर्वाद प्यार मिला, दस मिलियन क्रॉस किया है। वो गाना दो लाइन में सुनाती हूँ। हाँ, चार सौ चुमावन लागी छः सौ छुआवन, आ नवे गो नमरिया लागी नथिया उतरावन। चार सौ चुमावन लागी छः सौ छुआवन, नवे गो नमरिया लागी नथिया उतरावन। अरे माजा तबे भर हिक देम, माजा तबे भर हिक देम, अरे दो चार सौ, ये खेसा उनका लाइन है, सॉरी राकेश मिश्रा जी का। अरे दो चार सौ का भीख देम, आ सारा धनवा लिख देम। बहुत प्यारा सॉन्ग है ये,
नहीं, गाना सुनते ही बड़ा मज़ा आता है। उसमें जो स्टोरी रवि पंडित जी ने जो क्रिएट किया है, मज़ा आ जाता है देख के, ऐसा लगता है कि वाह क्या चीज़ है।
बहुत अच्छा हुआ
अच्छा, इतना सारा आप गाना गाई हैं, तकरीबन एक हज़ार दो हज़ार गाने आपने गा लिया है। उस गाने में से आपको सबसे पसंदीदा गाना कौन सा लगा कि नहीं ये गाना मैंने गाया ना तो दिल को सुकून मिला है कि भैया ये गाना मैंने गाया है। गाने तो ऐसे गाते रहते हैं अक्सर, लेकिन ये गाना वो होता है कि जब गा के निकलते हैं ना तो भाई कसम से दिल खुश हो गया, मज़ा आ गया ये गाना गाने के बाद। तो वो गाना आपके लिए कौन सा है आपका वाला? और उसके बाद आपको अकेले में जब रहती हैं, जब आपकी लड़ाई हो जाती है इनसे, जब आपके बगल में बैठे हैं, हालांकि दिखाएंगे नहीं हम, <laughs> दिखाएंगे बाद में अगले इंटरव्यू में, इतना जल्दी नहीं रिलीज कर देंगे। जब उनसे लड़ाई हो जाती है तब गाना आप कौन सा गाती है तो वो हमको बताइएगा। सबसे पहले वो गाना बताइए जब आप स्टूडियो से निकलती हैं तो एकदम सीना चौड़ा करके, अरे भाई ये गाना हम गाए हैं जबरदस्त है।
है। फर्स्ट बार फर्स्ट जो सॉन्ग गाई थी मैं खेसारी जी के साथ, मैं वो गाना गाई थी। मुझे लगा था कि पता नहीं ये गाना रिलीज होगा या नहीं होगा, ये एक अलग डर था। लेकिन फिर सोचे थे, तब हमको ये सब्र देते थे, जैसे एक होता है ना कि अरे यार तुम टेंशन मत लो, ये तुम्हारे नसीब में होगा तो पक्का होगा। और वही चीज़ हुआ। वो गाना मैं गाई थी ना तो हमको एक अलग ही फील हुआ था, जो कोरोना के महामारी में था।
महामारी।
वो मैं सुनाती हूँ। कादोनी गाजुर माजुर फोनवे में बोलता, डरता करे जाई मान हमर डोलता। कादोनी गाजुर माजुर फोनवे में बोलता, डरता करे जाई मान हमर डोलता। जबे धराई तबे लागे दादा, हॉस्पिटल में धैले बा।
तो खेसारी जी मतलब जो भी है बीच में बोलते थे कॉमेडी। तो सिस्टम सबका मोबाइल में कैले बा, सरकार चलैले बा। अंतरा था इसका, सबसे बेस्ट अंतरा था। कैले बा तंग आई त नतिया के बेटा, आ हमके मरद से मिले न देता, एक करे जाऊ। बहुत बहुत अच्छा लगा।
इसके बाद मैं बताता हूँ, कोरोना वैक्सीन जब तक दवाई नहीं तब तक ढिलाई नहीं।
नहीं
<laughs> यही चलता था। और भैया फोन लगाने पे बड़ा इरिटेशन होता था, एक बार लगा के फिर काटो फिर लगाओ, उसके बाद लगता था फोन।
हाँ, ये
और उसके बाद तो अमिताभ बच्चन सर, क्या बात है सर, आपकी आवाज़ तो हमको कानों में, दिल, दिमाग सब जगह फिट हो गया है। <laughs> अब वो गाना जब आपके होने वाले उनसे नाराज़ होती हैं तब वो गाना कौन सा होता है और उनको मनाने के लिए कौन सा गाना गाती हैं?
मेरा एक गाना है, मैं गाई थी, मैं अपने चैनल से,
तो ये नाराज होने वाला है कि मनाने वाला है, बता दीजिएगा।
जैसे वो मेरे से नाराज़ होते थे ना, तो हम सुनते थे वो गाना कान में हेडफोन लगा के कि दिल हमारा धड़केला तुम्हारे नाम से, लेकिन तू मानत नहीं खा।
हाँ, तब के लिए। अच्छा,
<laughs> इतना होता था। ये गाना नितेश जी लिखे थे, कवि जी नितेश ठाकुर जी। तोहरे सूरतिया दिल में घर कर गइल बा, अरे कुछ दिन से बेचैनी मोर बढ़ गइल बा, आ जब से भइल मोहब्बत ना रहनी कोनो काम के, दिल हमार हा धड़केला तहरे नाम से। उनके नाम से धड़कता है पर वो समझते नहीं है।
मनाने के लिए, मनाने के लिए अब आप जो जो गाना गा रही हैं ना, पक्का वो गाना जाके सुनेंगे और डाउनलोड करके रखेंगे।
मनाने के लिए बस कुछ नहीं। <laughs> ये गाना अब मेरा गाया हुआ सॉन्ग है सर, ये मेरा पर्सनली सॉन्ग है, मैं अपने चैनल से छोड़ी थी, बहुत अच्छा सॉन्ग है और ये मैं दिल से गाई थी, बस उनके लिए सिर्फ। <laughs>
भगवान करे कोई हमें भी मिले भैया, इंटरव्यू लेते लेते मेरा बलवा पाक जाए कहियो।
वेट कीजिए सर, आपका भी बारी आएगा। <laughs>
नहीं, हमारे साथ नीरज जी हैं, हमारे वीडियो जर्नलिस्ट। इनकी शादी भाई जल्दी करवाओ, क्योंकि ये पटना में टिकते विकते नहीं है, तो इनकी शादी बहुत ज़रूरी है।
हाँ, जब फोन करते हैं तो पूछते हैं कहाँ है, तो कहते हैं ढलैया रोड पे। <laughs> बहुत अच्छे कैमरा करते हैं। <laughs>
आ, तो थोड़ा सा आ, हमें वो गाना बताइए जब उनको मनाने के लिए आप गाती हैं,
उनको मनाने के लिए सर मैं गाना नहीं गाती हूँ।
खाना बनाती हैं।
नहीं, खा जिस दिन हम गुस्सा रहते हैं तो हम बतावे किए कि दाल में नमक ज़्यादा डाल देते हैं। <laughs> ऐसे मनाते नहीं है, एक शब्द बोलते हैं हम कि हर एक बार जैसे गुस्सा होते हैं वो, हर एक बार नहीं होते हैं, कभी-कभी होते हैं, तो वो हम ज़्यादा कुछ बोलते नहीं। अगर ऐसा ऐसा सिचुएशन होता है तो अगर वो बोलते हैं तो हम चुप हो जाते हैं, और हम बोलते हैं तो वो चुप हो जाते हैं। बस हम बोल बोल के चुप हो जाते हैं, वो भी बोल के।
तो आप लोग काहे ला इतना इंतजार कर रही हैं महाराज? यहाँ पटना मंदिर है, हम लोग भी आ जाएंगे, हम लोग को भी जो खाए पिए के मिलेगा तनी मुनी। अब दर्शक वर्शक को भी बुला लेंगे, हम लिख देंगे कि फलानवा डेट के फलानवा छोरे आवे के बाद और फलानवा के ब्याह में मौजूद रहे के बाद। तो आप लोग काहे नहीं को डेट निकाल लेती हैं?
अभी सर नहीं, अभी थोड़ा सा दो तीन साल रुकिए ना, फिर भोज खिलाएंगे भरपूर।
बात अब दो साल में हमारे कहाँ जाए, हम को ठिकाना है ये भाई।
कहीं
अच्छा वो गनवा गा दीजिए। बाप रे बाप, फिर तो अब वो नाराज होंगे इंटरव्यूआ के बाद।
नारा नाराज काहे होंगे सर, मानते हैं बहुत दिल से। <laughs> प्यार में सब चलता है, सब जायज़ है।
अच्छा, जब आप घर जाती हैं, घर की याद बड़ी सुहानी होती है, घर से छोड़ के आना किसी का मन नहीं करता। जब मम्मी पटना आती हैं आपकी, आती हैं और फिर जाती हैं, तो आपको कैसा फील होता है? क्योंकि सब लोग रोता है, तो आपके साथ तो आपके हैं, तो कैसा लगता है?
ऐसे तो ये मेरे साथ है ही, जब मम्मी आती तो मुश्किल दस दिन तक रहती हैं मेरे साथ। और एक वीडियो, जब हम मम्मी रो रहे थे तो ये एक वीडियो बना लिए थे चोरी से। मैं मम्मी को एकदम से पकड़ के रोने लगती हूँ कि नहीं जाओ नहीं जाओ, लेकिन वहाँ भी जाना ज़रूरी होता है। आती हैं दस दिन पंद्रह दिन रहती हैं, फिर चली जाती हैं। तो मम्मी कहती हैं कि अभी हम कहते हैं कि हम भी तोहरे साथ चलब, हम ना रहम। <laughs> कहती हैं कि अच्छा फिर आएंगे, ऐसे मना उना के चल जाती हैं। फिर दो दिन तक रोते होते हैं, फिर ठीक हो जाते हैं। मम्मी का याद चाहे पिताजी का बहुत आता है, लेकिन क्या कीजिएगा सर, काम है, काम तो करना पड़ेगा।
अच्छा, <clears throat> इतने सारे सिंगर्स के साथ आपने गाना गाया है, आपको सबसे ज़्यादा मतलब आ, आपको लगता हो कौन सा ऐसा जोड़ी है जिनके साथ लगता हो कि नहीं इनके साथ मेरी आवाज़ है ना जो ब्लास्ट करती है, पब्लिक को बहुत पसंद आता है, वो कौन सिंगर हैं जिनके साथ आपका जब डुइट आता है तो मार्केट में तहलका मचाता है?
ऐसे तो बहुत सारे सिंगर लोग हैं, लेकिन ज़्यादातर मैं, मेरा एक शौक़ था, और शौक़ क्या बहुत दिन से मैं सोच रही थी <laughs> कि गाना गाऊं इनके साथ, कल्लू जी के साथ, अंकुश राजा के साथ। तो कल्लू जी का आवाज़ मुझे बहुत अच्छा लगता है। और मतलब अपने इंडस्ट्री में अधिकांश बहुत सारे सिंगर हैं जिनका, हाँ अभी रिलीज हुआ है, आज ही सुबह में हुआ है होली का,
कल्लू जी के साथ तो गाना गाइबो की हैं और उससे पहले वाला?
उसके उसके पहले वाला शादी का, फिर फिल्म में भी गाई थी। तो कल्लू जी के साथ भी गाई हूँ, अभी वो लॉन्च नहीं हुआ है, लेकिन अभी जो होली का गाई हूँ कल्लू जी के साथ, वो आज सुबह में रिलीज हुआ है, उसका दो लाइन सुनाती हूँ।
अरे सगरी लगवनी त कहाँ कुछ कहनी, आ सोर शाखा छोड़ के तू रंग देला टहनी, आ रंग देला सौसे बदनवा, आ रंग देला सौसे बदनवा। आ उसके बाद कल्लू जी गाते हैं, आवा छोड़ाई दी लगाई कि अपटानवा, ऐसे कुछ है <laughs> उनका सब।
अच्छा, एक फिल्म आपने जो बोला तो मेरे को माइंड में क्लिक कर गया, मैं भूल जाता, आपने याद दिला दिया। एक फिल्म आई थी विवाह, चिंटू पांडे जी के साथ, प्रदीप चिंटू पांडे जी के साथ, उसमें इनका एक गाना था जो स्टार्टिंग सॉन्ग था, इन्होंने गाया था। वो स्टार्टिंग सॉन्ग थोड़ा सा सुनाइए कि लोगों को भी पता लगे कि भैया फिल्में में भी गाई हैं और भी और गाना गाएंगी।
मामा हाली हाली इमली घोटावे मामा, मामा हाली हाली, मामा हाली हाली इमली घोटावे मामा, मामा हाली हाली, यही सॉन्ग गाई थी मैं।
मामा मामा को हम ही कह देते हैं।
हाली हाली इमली घोटावे।
<laughs> ये गाना इसीलिए था कि आइए इमली घोटाइए, समय आ गया है। ये दो साल कह रही हैं, ऐसा कुछ नहीं, पार कर दीजिए, दो साल बहुत लंबा टाइम है, फिर साला कोरोना आ गया तो टेंशन है।
<laughs> नहीं, ऐसा नहीं है सर, ये गाना मैं गाई थी, बहुत अच्छा लगा था। फिल्म में पहला बार मैं एक गाना गाई थी, ये मामा हाली हाली इमली घोटावे मामा। जब ये फिल्म रिलीज हुआ था तो हम अपने पूरे परिवार के साथ देखने गए थे। पहला बार <laughs> हम नहीं जाते फिल्म देखे देखने, लेकिन उस दिन गए थे, बहुत अच्छा लगा था। और मैं एक अलग ही, एक खुद होता है ना खुशी, मैं बहुत खुश थी कि मेरा एक फिल्म में गाना आया है।
लेकिन एक एक चीज होता है, जैसे आप सिंगर हैं, आप गाना गाई हैं और सामने लोग सुनता भी है, आप भी फिल्म में बैठ के सुनती हैं, लेकिन उस टाइम किसी को पता नहीं होता कि यही वो अंजलि भारती हैं जिनकी आवाज़ आप सुन रहे हैं।
हाँ,
और किसी को बोलिएगा ना आप, ये सुन ना भाई ये गाना हम ही गाए हैं, हे पगला आदमी है, कुछ बोलता है, मतलब तो हम भी हैं सलमान खान, मतलब कुछ बोलते हो तुम, ऐसे ही लोग का रिएक्शन रहता है। तो कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि नहीं, झूठ बोलते हो तुम, पहले गाओ फिर मानेंगे हम?
ऐसा नहीं, यही तो है ना सर, अगर किसी स्टूडियो में जाते हैं तो सब लोग खूब बोलते बोलते हैं कि यार हम ये हैं वो हैं, अपना कलर वगैरह। फिर जब अगर हम गए अंदर गाने तो लोगों को लगता है कि यार इतना शांत बैठी थी, कैसे गा रही हैं, इनका नाम क्या है, थोड़ा सा एक होता है ना अलग। तब लोग बोलते हैं कि यार यही अंजलि भारती जी हैं। तब सब लोग को देख बाप रे, तो निकलने से पहले कि एक सेल्फी मैम, एक सेल्फी, एकदम से ऐसा सिचुएशन आ जाता है। हम कहते हैं कि फिर अपना ही बड़ाई हम खुद से नहीं करते हैं सर। जैसे अगर किसी के सामने बैठे हैं तो ये नहीं कहते कि हम ये हैं, हम गाते हैं। अगर आप खुद से जानिए कि हाँ ये गाती हैं, तब ऐसा होता है।
सब तो आवाज़ बोल देता है आप।
हाँ, जब आवाज़ पता चल जाता है कि हाँ ये गाती हैं। जो ज़्यादा बोलता है ना उसके अंदर थोड़ा सा हम ये कह सकते हैं।
अच्छा, आने वाले टाइम में आप किनके साथ गाना गाना चाहती हो? हो सकता है कृपा हो, सामने इंटरव्यू देख ले तो बोले अंजलि जी आइए, आपको मेरे साथ गाना है ना और मुझे भी आपके साथ गाना गाना है, तो किनके साथ आपको लगता है कि आपको गाना गाना है इन फ्यूचर में?
मेरा शौक है एक कि मैं पवन सिंह जी के साथ गाना गाऊं, और मेरा शुरू से ही आ, आ, मुझे लगता है कि मैं उस लायक होंगी तो वो आज न कल गाएंगे ही, लेकिन अब भगवान जाने <laughs> उनका क्या राय है।
क्या नहीं, उनकी आवाज़ कसम से, उनकी आवाज़ जो है ना वो मतलब कुछ भी गा देते हैं, वो कुछ भी लिखा हुआ हो, लेकिन जब उनकी आवाज़ में वो चीज़ आती है ना तो कितना भी कैसा भी शब्द हो, मिठास उनका आवाज़ का जो है ना कानों तक जाता है तो दिल में सीधा उतर जाता है।
हाँ, अपने बहुत
चाहे वो कोई भी गाना, हम भी गाना बजाते हैं अक्सर ऑफिस में सुनते रहते हैं, जब उनका गाना बजता है ना तो हम लोग बोलते हैं कि भाई ये है क्या, कुछ भी गा दें सब बढ़िया लगता है।
सही बात है, बहुत अच्छा लगता है। अपने भोजपुरी इंडस्ट्री का शेर समझिए तो हैं <laughs> number power star power star Pawan Singh.
Power star Pawan Singh.
उन
तो पवन सिंह जी को क्या कहना चाहती हैं?
मैं उनको प्रणाम, काहे कि सबसे बड़े हैं <laughs> पवन सिंह जी को प्रणाम सर को। और मेरा शौक है कि मैं उनके साथ गाना गाऊं, बस इतना ही, ज़्यादा क्या कहूँगी।
आ, मेरा भी निवेदन है पावर स्टार सर कि अंजलि जी को एक मौका दीजिएगा, और मुझे लगता है कि इतना हिट कर रही हैं तो आपके साथ आने के बाद तो फिर वो होता है ना बूम, एक ही बार जो फटता है वो होगा।
हाँ
आ, अंजलि जी, आ, इतना जो सफ़र करती थी पहले आप, जब पर्स वर्स चोरी हो जाता था तो पैसवा वैसवा जब चोरी हो गई तो घरवा कैसे जाती थी आप?
जाते थे सर कि रोते थे, माँ हो ऐसे हो गइल बा, हम का करें, तो कहाँ तार ध्यान रहे बतावा कैसे, मतलब ऐसे होता था कि जे
कभी मम्मी मारी है आपको, पैसवा फनवा फुनवा सब बुलवा दी तो कभी? काहे कि पिछला इंटरव्यू में हम देखे हैं करी हमरा मैया तो हमको बहुत मारी है, खाली कूट कूट के हमको मारती थी। तो आपको ऐसा कभी सिचुएशन आया कि बेटी बुलवा के आ गई पैसा वैसा, आओ तू आओ, पहले प्यार से घरे आओ, भुलाए बुलाए नहीं, घरे आओ, उसके बाद प्यार मोहब्बत करेंगे तुमको घरवा में बैठा के। <laughs> तो ऐसा कभी सिचुएशन आया है?
नहीं, मारती नहीं थी, समझाती थी कि बेटा जब तुम अकेली रहती हो तो ये सब चीज़ पे ध्यान दिया करो, सोया नहीं करो। और हम सो जाते थे, थकल रहते थे तो क्या करेंगे, समझाती थी, उस चीज़ को समझते थे, फिर वही
अगल बगल वालों को बोलती नहीं थी भैया ले जाएगा तो बता देना कौन लेके गया है, दो चार सौ जेबिया में डाल के चल जाएगा, घरे जाना है हमको।
थोड़ा बहुत चुरा के भी रखते थे।
नहीं, ये लड़कियों की खूबी बड़ी अच्छी है, कितना भी उनके पास पैसा आ जाए लेकिन वो चोरुआ पैसा अलग जरूर रहता है।
<laughs>
तो आज के टाइम में आप कितना पैसा चोरुआ रखे, सच सच बोलिएगा, काहे कि लॉकडाउन फिर आ जाएगा ना तो फिर पैसा बदली हो जाएगा तो फिर फंस जाएगा। मोदी जी कभी भी पैसा चेंज कर देते हैं।
सर वो पर्सनल है ना, बता नहीं सकती, बगल में बैठे हैं।
<laughs> यहाँ यहाँ बताने के बाद फिर जाएंगे तो कहेंगे अरे वहाँ बोल रही थी, निकालो।
अच्छा अनुमान लगा ले। अच्छा हम बोले, हम बोलते हैं तो आप उसमें खाली अखिया ऐसे ऐसे कर दीजिएगा, उधर उधर देख रहे हैं आप, इधर देख के कर दीजिएगा। दो चार दस लाख <laughs> करोड़ नहीं बोले हैं कि करोड़ों बोलेंगे तो खुद हंसी आ जाएंगे, बाप रे बाप।
थोड़ा सा थोड़ा सा नीचे बस, है ना,
समझ गए, बड़का रकम बा, संभाल के रखिएगा, बियाहवा में काम आई।
इसीलिए तो घर में नहीं रखते हैं।
<laughs> ये खोज उजलेंगे।
हाँ सो
अच्छा, जब लड़कियां साज श्रृंगार करती हैं बड़ी खूबसूरत लगती हैं, और उनका एक एक शौक होता है कि मैं तैयार हूँ बड़े अच्छे से, बड़े अच्छे से खूबसूरती ये करूँ वो करूँ, तो आपका कभी मन नहीं किया कि खूबसूरती से तैयार होकर ऑन स्क्रीन में आऊँ? क्योंकि बहुत कम गाने हैं जिसमें आप दिखती हैं, तो आपको नहीं मन करता कि बाकी लोग जो इतने सारे स्टार्स हैं वो ऑन स्क्रीन आते हैं तो आप कब आइएगा, आपको लोग कब देखेंगे? क्योंकि आप बहुत प्यारी हैं, आप बोलती भी प्यारी हैं, गाती भी प्यारी हैं। इससे आगे मैं ज़्यादा कुछ बोल नहीं सकता, बैठे हुए हो।
Thank you sir आपको। मेरा भी मन करता है, लेकिन जब वहाँ जाते हैं ना तो ऐसा लगता है कि कितने सारे लोग बोलते हैं कि सिंगर को सिंगर के हिसाब से रहना चाहिए, लेकिन अभी प्रोफेशनली देखिए तो जितनी भी सिंगर हैं बहुत सारा है कि अपने सॉन्ग में मेन लीड कर लेती हैं, तो फिर जब सब काम हम खुद कर लेंगे तो मॉडल लोग किस लिए हैं, इस वजह से
दूसरा के पेट पर लात नहीं मारेंगे,
हम सोचते हैं सब लोग कमाए खाएं <laughs> अच्छा ले। लेकिन ये है हम भी जब सज संवर जाते हैं, साड़ी पहनते हैं तो सुंदर लगते हैं। <laughs>
फोटोआ हम डालेंगे, देखिएगा व्हाट्सएप पे, और डिस्क्रिप्शन उस्क्रिप्शन में सब लिंकवा डाल देंगे, इनको फॉलो वॉलो कर लीजिए। आ, अंजलि जी, इतना देरी समय देला खातिर बहुत बहुत धन्यवाद। और उससे पहले एगो गाना, इतना सारा हम गाना के लिस्ट लिखले रही, वो तो सब गमो गनवा गवाएम ना तो बहुत लंबा हो जी भैया, बहुत लंबा लिस्ट रहे। तो एगो जौन वो गनवा आप गाई थी कल्लू जी के साथ, वो गाना एक बार गुनगुना दी।
अभी मैं गाई हूँ ना सर,
नहीं वो दोबारा, काहे कि गाना है, हमको भी तो कुछ अच्छा लगता है ना, तो मेरा भी तो हक बनता है कि एगो गानवा हम दोबारा सुन लें। अच्छा चलिए, कल्लू जी का गाना छोड़ देते हैं, एक कोई और गाना, और उसके बाद अपकमिंग प्रोजेक्ट्स के बारे में भी उसके बाद बता दीजिएगा। तो एक गाना कोई सुना दीजिए।
मेरा एक गाना आया था पर्सनली, मेरा सॉन्ग है, बहुत अच्छा सॉन्ग है सर, वो मैं सुनाती हूँ। हम्म, होलियो जाता डोलियो जाता, अंतिम मिलान में न दूर रह के हमके दगा दा, अंतिम मिलान में न दूर रह के हमके दगा द। जानू तहार चल दे ली ससुरवा आके गलिया प गुलाल ही लगा द। जानू तहार चल दे ली ससुरवा आके गलिया प गुलाल ही लगा द।
अच्छा, एक और गाना आया था, हमको याद आ गया है, अभी हाल फिलहाल में गाना हुआ है पटीदार के।
हाँ, होली पटीदार
आ, हाँ, बड़ा बढ़िया गाना था वो, अंकुश राजा जी, दोनों भाई अंकुश जी और राजा जी। तो वो गाने का एक एक उसमें बड़ा प्यार प्यारा सा, क्या बोलते हैं भोजपुरी में ना बोला हम चैनल के सामने है, है वो बड़ा बढ़िया गाड़ियों था उसमें <laughs> था ना।
सब तीनिया बनर मोही। <laughs>
वो गाना हल्का सा झलकवा दे दी।
आ, इसमें समझिए तो बहुत ज़्यादा झगड़ा ही है गाना, बस दो तीन लाइन है मेरा, अंकुश जी का और अंतरा सिंह प्रियंका का, उसमें से मैं अपना लाइन गाती हूँ। अंतरा सिंह प्रियंका जी कहती हैं कि रे चलते भाग, कहाँ भागा तड़ी, तार झोटवा पकड़ के नू आ तार वही में, तो फिर हम हम गाते हैं वहाँ पे मेरा सॉन्ग है, लाइन है, रे कूती मारब चला के जूती ते झूठों के बात बनावेले। तब अंकुश अंकुश जी का लाइन है, वो अपना समझाते हैं, झगड़ा वगैरह करते हैं कि बाप रे मार के हमार सर फोड़ दिल रे दादा, अपने वो गाते हैं। और बहुत अच्छा सॉन्ग है, आप लोग सुन सकते हैं। आदि शक्ति से रिलीज हुआ है, उसका व्यूज तीन मिलियन शायद क्रॉस किया है।
अभी तो अभी तो शुरुआत है, अभी तो
अभी तो शुरुआत है, कल ही परसों रिलीज हुआ है और बहुत बहुत अच्छा सॉन्ग है वो भी, झगड़ा झुगड़ा वाला, पहली बार गाए थे, पारिवारिक गाना, पटीदार की होली।
पारिवारिक गाना लगता है। पट, पटीदार में जिसे लड़ाई होता है वैसे गाना है।
<laughs> हाँ वैसा है, पटीदार की होली,
होली में बजा सकते हैं, पटीदार आपका अगल बगल जो रहता है उनके लिए।
उनके लिए <laughs> स्पेशली उनके लिए बजा सकते हैं।
तो अंकुश जी का क्या लाइन था, वो लाइन आप याद है आपको? नहीं ना, अपना गाना इतना गाई है कि कहाँ से याद होगा। <laughs> अच्छा, हमको इतना समय दिया आपने, और सबसे हम बाय करने से पहले पहले दर्शकों के लिए क्या कहना चाहते हैं वो कह दीजिए, फिर हम बाय करेंगे, नहीं तो दर्शक नाराज हो जाते हैं।
<laughs> दर्शक लोग देखिए, मतलब सबसे पहले हम लोग जो कुछ भी हैं आप सबके बदौलत हैं। हमारे जितने भी दर्शक लोग हैं, आप लोग अगर अपना प्यार आशीर्वाद नहीं देंगे तो कोई भी कलाकार आगे नहीं बढ़ेगा, चाहे हम हो चाहे कोई भी हो, छोटा कलाकार हो या बड़ा हो, सब आप सभी का प्यार और आशीर्वाद से ही आगे बढ़ते हैं लोग। आप लोग सुनेंगे नहीं तो हम लोगों को कौन जानता है कि हम लोग क्या हैं, कुछ नहीं है। आज तक हमें नहीं लगता है कि हमें प्यार नहीं मिला, हमें लगता है कि आप लोगों का सपोर्ट इतना ज़्यादा रहा कि हम यहाँ तक पहुँचे हैं, सब आप सभी का बदौलत है और प्यार आशीर्वाद इतना मिला, दिल से आप सभी को thanks और प्रणाम। इसी तरह प्यार आशीर्वाद आप सभी बनाए रखें मेरे ऊपर और जितने भी कलाकार हैं सबके ऊपर आप सभी अपना प्यार आशीर्वाद बनाए रखें।
The full volume के लिए और मेरे लिए क्या संदेश?
Full volume के लिए तो खैर ये तो ट्रेंडिंग में चल रहा है, सब लोग जान रहे हैं। <laughs> और सर के लिए बस थोड़ा सा समय नहीं, अब समय क्या, इंतज़ार ख़त्म हुआ, सर के लिए बस एक खोज दीजिए आप लोग, आप लोगों से विनती है।
आई हो दादा, अनुपमा जी के का होई हो
<laughs> अनुपमा जी, अच्छा। <laughs> अनु
भैया, ये एडिट कर देना, नहीं तो सुनेंगी ना तो बोलेंगी देखो
अनुपमा जी सर की ब्रांड है, ब्रांड मतलब सिंगर। <laughs> उल्टा पुल्टा नहीं सोचिएगा आप लोग, नहीं तो ब्रांड का मतलब कि बहुत अच्छी सिंगर है अनुपमा जी।
ना। तो पब्लिक हमने के बड़ा तेज बड़न, एगो एगो लाइन के दूगो मतलब निकाल लेवे लन
हाँ ई लोग के कोनो ठीक बा <laughs> ना। बहुत बहुत अच्छा लगा सर यहाँ पे फुल वॉल्यूम पे।
अच्छा, हमरे लिए कोई एगो गाना गा दीजिए ना, जो हमरे लिए। वैसे तो हम ज़्यादा गोरे नहीं हैं, कोशिश करते हैं लाइटवा उटवा लगा के गोरे हो जाएं, लेकिन हो नहीं पाते हैं तो क्या कीजिएगा। एगो हमरे लिए गाना गा दीजिए।
सर हम काले हैं तो क्या हुआ, दिल वाले हैं ना।
<laughs>
<laughs> दिल पे सब लोग मरते हैं। अरे गोरे किस काम के, जो हम काले हैं तो क्या हुआ, दिल वाले तो है ना आपके।
हाँ, तो हमरे लिए वो गाना गा दीजिए ताकि कोई सुने तो लगे कि भैया इनके लिए भी कुछ है। तो चलिए, कोई आपका गाना हो, किसी और का गाना हो, लेकिन हमरे पे सूट करना चाहिए।
हाँ आप पे सूट करना चाहिए। अभी गाती हूँ। <clears throat> हम्म अरे हमरे खातिर तोहरा के दुनिया में भेजवले बाड़े। आपके लिए सर गा रहे हैं, लेकिन अनुपमा जी आपकी ब्रांड है ना। <laughs>
सुनिए ना, ये गाना तो हमरे लिए आप गा रही हैं, लेकिन हम देख रहे हैं उनका आपका चेहरा, उनको लग रहा है कि हमरे लिए नहीं गाई।
नहीं सर, मेरे लिए नहीं, जैसे कि <laughs> अच्छा सिंगर तो यही ना गाएंगी, लेकिन जो एक्ट्रेस हैं मतलब उन वो
<laughs> ना, हम फीलिंगवा समझ गए है मैं।
समझ रहे हैं ना सर। हमरे खातिर तोहरा के दुनिया में भेजवले बाड़े भगवान बड़ी फुर्सत से तोहरा के बनौले बाड़े, भगवान बड़ी फुर्सत से तोहरा के बनौले बाड़े। आपको फुर्सत से भगवान जी बनाए हैं सर। आप कैसे कहते हैं कि हम काले हैं?
ये तो हमारी मम्मी ने बताई है। <laughs> भाई आपको अंजलि जी कैसी लगी आ, ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ताकि वो अंजलि जी भी पढ़ेंगी और अंजलि जी को जब मौका मिलेगा आपको रिप्लाई कर सकती है। अंजलि जी को फॉलो करना होगा तो हम डिस्क्रिप्शन में इनका सारा लिंक आपको अवेलेबल करा देंगे। इनको फॉलो कीजिएगा, इनको प्यार दीजिएगा और the full volume को तो देते रहिए भैया, आप देते रहिएगा प्यार तो ऐसे ही हम लोग काम करते रहेंगे, आपके लिए नया नया चेहरा लाते रहेंगे और आपको दिखाते रहेंगे। और प्ले स्टोर पर हमारा एप्लीकेशन है, ऐप है, डाउनलोड कीजिएगा, वहाँ पे वीडियो और खबर दोनों का लिंक आपको एक साथ अवेलेबल मिलेगा। और साथ में आप जिनको देखना चाहते हैं आप जिनको आ, सुनना चाहते हैं, जिनसे बात करना चाहते हैं, वो हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, या तो हमारा व्हाट्सएप नंबर नीचे लिखल बा भाई देख लिया, तो वो में जाके तनी मनी मैसेज कर देवे के बा कि भैया हमके ई चाहिए। कोशिश करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे, उनको बुलाने की कोशिश करेंगे और वो आ गई तो आपको मिलवाने की कोशिश करेंगे। और तब तक देखते रहिए the full volume और हमारे अंदाज में बाय बाय।
वाह क्या बात। हर हर महादेव।